हेलो फ्रेंड्स, आज की ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी न्यूज़ है कि neet 2020 का जो एग्ज़ाम हुआ था, एक स्टूडेंट ने अपने आंसर की से मैच किया, जो एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आंसर की डाली गई थी, वहाँ से उसने जब अपने आंसर्स मैच किए तो 720 आउट ऑफ 720 इसके मार्क्स बने हैं। तो अगर देखा जाए तो नीट की हिस्ट्री में इंडिया के अंदर ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि किसी स्टूडेंट के फुल में से full marks आपके बने हो। ठीक है, ये स्टूडेंट है आपका soyeb aftab नाम है जिनका, तो इनके full, uh, out of full marks आए हैं। बाकी जो result आएगा ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर परसों के दिन आपका result आ जाएगा और क्लियर हो जाएगा अच्छे से। तो अगर इसके 720 ही मार्क्स बन रहे हैं तो ये पता चल रहा है कि नीट में इंडिया का जो 1st topper रहा, रहेगा वो कौन रहेगा, soyeb aftab जी रहेंगे। अब देखिए, ये तो थी बात 2020 की। अगर मैं 2019 की बात करूँ, एक्चुअल में जैसे बोला जा रहा है कि जो cut off है वो हाई जाएगी, हाई जाएगी, इसीलिए बोला जा रहा है कि cut off आपकी इन 2020 हाई जाने वाली है, क्योंकि आपने देखा अब अगर स्टूडेंट के 720 आउट ऑफ 720 मार्क्स आ रहे हैं, इसका मतलब cut off काफ़ी हाई जाने वाली है और भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होंगे। अब देखिए, अगर मैं, अ, 2019 की बात करूँ तो 2019 में जो मैक्सिमम मार्क्स रहे थे स्टूडेंट के वो कितने रहे थे, 19 और 20 हम दोनों का कंपेयर करते हैं, एग्जाम के लेवल का भी, अ, कंपेयर करते हैं और स्टूडेंट्स के मार्क्स का भी। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूँ 2020 की तो ये स्टूडेंट है first time in the history of national medical entrance exam 720 out of 720, soyeb aftab जी नाम है इनका। ठीक है, तो under the guidance of best academic system बोला जा रहा है कि ये, अ, एलन का ही स्टूडेंट है। अब देखिए, अगर मैं 2019 की बात करूँ तो मैक्सिमम कितने मार्क्स तक गए थे, तो जो 1st topper रहा है उस स्टूडेंट के कितने मार्क्स आए थे और क्या नाम था, आ, क्या उसका, आ, क्वालिफिकेशन क्या थी। तो देखिए 2019 में जो 1st topper रहा है वो भी आपका एलन का ही स्टूडेंट रहा था। तो देखिए ये स्टूडेंट रहा है आपका। अ, अगर मैं इसकी हिस्ट्री की बात करूँ कि इसका नाम क्या है, तो इस topper का नेम था Nalin Khandelwal. All India rank इसकी क्या थी, 1 थी। मार्क्स इतने, इसने कितने सिक्योर किए थे, 701। अब देखिए इसके 701 नंबर थे और जो, जो ये और ये 1st topper था। अगर मैं 2020 की बात करूँ तो soyeb aftab जी है, उनके कितने मार्क्स बन रहे हैं, 720। इसका मतलब cut off काफ़ी हाई जाने वाली है। ठीक है, परसेंटाइल क्या है, 99.99%। और किस स्टेट से था ये बच्चा, राजस्थान स्टेट से था। ऐसे ही यदि मैं सेकंड topper की बात करूं तो सेकंड topper का नाम क्या था, भाविक बंसल, जो कि कौन से इंस्टीट्यूट से था, आकाश इंस्टीट्यूट से था। अब देखिए अगर मैं इसकी बात करूं भाविक बंसल की तो ऑल इंडिया रैंक इसका कितना था, 2। इसके मार्क्स कितने थे, 700। परसेंटाइल कितनी थी आपकी, ये इसकी परसेंटाइल थी। और ये बच्चा है कहाँ से, तो ये दिल्ली से है। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं थर्ड topper की बात करूँ इन 2019 तो अक्षत कौशिक, और इस स्टूडेंट की अगर history देखी जाए तो इसके मार्क्स कितने बने थे, 700, और परसेंटाइल कितना था 99.99, और स्टेट कहाँ से, यूपी से, उत्तर प्रदेश से। तो ये था आपका 2019 का आंकड़ा। और 2020 का मैं ऑलरेडी आपको मेंशन कर चुकी हूँ, ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ, soyeb aftab जी है। बाकी जो फाइनल result आएगा उसके बाद अच्छे से क्लियर हो पाएगा कि इस स्टूडेंट के कितने मार्क्स बन रहे हैं, आउट ऑफ सेवन ट्वेंटी, सेवन ट्वेंटी ही आ रहे हैं, और, और कितने स्टूडेंट्स के इतने मार्क्स बन रहे हैं। क्योंकि अगर ज़्यादा स्टूडेंट्स के बनते हैं तो ये मानकर चलिए कि cut off बहुत हाई जाने वाली है। तो आपको अपने मार्क्स का अच्छे से ध्यान रखना है। अगर ऑल इंडिया रैंक पे नहीं होता है तो स्टेट काउंसलिंग पर आपको ज़रूर ध्यान देना है, ठीक है, क्योंकि ऑल इंडिया कोटा के थ्रू तो जो cut off जाएगी वो हाई जाएगी, 15% होता है, स्टेट कोटा आपका 85% होता है। तो ऐसा नहीं है कि ऑल इंडिया कोटा के थ्रू ही राउंड 1 राउंड 2 की काउंसलिंग करवा ली, स्टेट में नहीं करवाई। तो स्टेट में भी आपको करवानी है, अपने मार्क्स पर, अपने रैंक के ऊपर अच्छे से आपको ध्यान देना है। यदि आपको कोई भी डाउट होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओके, थैंक यू फ्रेंड्स।